92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं BIG Talkies, मशहूर फिल्म क्रिटिक और ऑथर भावना सोमाया के साथ।
नमस्कार, मैं हूं भावना सोमाया और आप सुन रहे हो 92.7 Big FM पर BIG Talkies. और हमारे आज के मेहमान हैं ajay devgn और तब्बू, जो हमारे साथ उनकी हाल ही में रिलीज़ हुई फिल्म dhrishyam की बात करेंगे। सबसे पहले तो ajay devgn और तब्बू हमारे साथ स्टूडियो में है और हमें बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इनको हमने कितनी बार साथ में फिल्मों में देखा है और सब लोग शायद नहीं जानते, मैं जानती हूँ कि ajay devgn जब स्टार नहीं बने थे, उनके दोस्त हैं समीर आर्या जो तब्बू के भाई है, तो इन लोग की दोस्ती या यूँ कहिए जो रिश्ता है वो तब से है।
जी।
सबसे पहले अजय मुझे बताओ कि dhrishyam का मतलब क्या है?
dhrishyam का मतलब है दृश्य। dhrishyam संस्कृत वर्ड है दृश्य के लिए। दृश्य जो नज़ारा, जो चीज़ आप देखते हैं। और इस फिल्म में इसका मेन मतलब ये है कि जो ये कैरेक्टर पूरी दुनिया को और पुलिस फोर्स को जो दृश्य दिखा रहा है वो एक्चुअली वो मैं है नहीं जो है। और ये audience को भी हर सीन के बाद पता चलता है कि अच्छा उसने कुछ और किया था और कुछ और दिखा रहा है। तो it is a very interesting cat and mouse between Tabu's character and my character. सबसे अच्छी बात है कि दोनों के पीछे बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग इमोशनल रीज़न है। दोनों अपनी जगह पे सही नहीं है और दोनों अपनी जगह पे गलत नहीं है।
तब्बू, शायद आपने जब फिल्म साइन की थी, मैं उसी दौरान आपको मिली थी और आपने कहा कि मैं dhrishyam कर रही हूँ, और जिस तरह से आपने कहा था, वो जो आपके चेहरे पे कॉन्फिडेंस था, मैं तभी समझ गई थी कि ये फिल्म कुछ बहुत ही अहम होगी, क्योंकि आपको प्लीज़ करना और आपको फिल्म साइन करवाना बहुत मुश्किल बात है, हम सब जानते हैं।
जी। कन्विंस कर।
तो ये फिल्म आपको दिखाई गई, आपको इसके बारे में पता था?
एक्चुअली मैंने ये ऑलमोस्ट 2 साल पहले फिल्म देखी थी, मलयालम वर्जन, मेरे दोस्तों ने प्रोड्यूस की है, इसीलिए they wanted to show me the film. और ये रोल मुझे बहुत ही मतलब इम्प्रेस किया था इस कैरेक्टर ने, और जिस कसम से ये रोल लिखा गया था और जिस कसम से इस फिल्म में इसका पार्टिसिपेशन है। और जब ये फिल्म आई और जब इस रोल का ऑफर आया तो मतलब I was too excited because मैंने देखा है ये रोल, मैंने देखा है कैरेक्टर, उसका पोटेंशियल और इसका प्रेजेंटेशन और जिस कसम से इसको प्रोजेक्ट किया गया है और इस्तेमाल किया गया है इस कैरेक्टर को, it's fantastic. तो मैं बहुत खुश थी, करते वक्त ही बहुत खुश थी।
कहानी है एक कॉप की और कहानी है एक फैमिली मैन की।
जी।
तो जब हम ऐसे सुनते हैं तो हमको लगता है कि फैमिली पर्सन होगी तब्बू और कॉप होंगे आप, क्योंकि Singham
<laughs> Correct, actually.
इस बार उल्टा है।
की यादें इतनी ज़्यादा है
<laughs>
इस बार उल्टा है।
हमारे, तो इस बार उल्टा है। क्या क्या आपको एडजस्टमेंट्स करने पड़े अपने रोल के लिए? क्योंकि आपसे मैंने जब भी बात की अजय, आपने हमेशा कहा है कि मैं कुछ काम नहीं करता हूँ अपने किरदार पर।
मुझे बिल्कुल नहीं, इस बार भी मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। इनफैक्ट मैंने ओरिजिनल फिल्म भी नहीं देखी।
नहीं देखिए,
नहीं, ना mohanlal की ना कमल हासन की।
So it's in Tamil and in Malayalam.
It's become super hit in
And Telugu also.
Telugu.
all three versions.
Okay.
एक तो इसलिए मैंने नहीं देखी क्योंकि mohanlal बहुत ही अच्छे एक्टर हैं, तो I didn't want to get influenced. एक ही छोटी सी जो इस फिल्म में तकलीफ आई, जो निशी मेरे को बार बार करेक्ट करता था पहले 2 दिन, उसके बाद सब ठीक हो गया। He says के you know when you look at people they get scared, तो this is a normal family man. तो मैं नॉर्मल भी लुक दे रहा हूँ, तो निशी मेरे पास आके बोल रहा था कि थोड़ा सा, बोला कुछ नहीं कर रहा हूँ यार। तो उसके अलावा सब ठीक था।
<laughs> So cute. And you are also film buff ना in the film? आप बहुत सारी फिल्में देखते हो तो आपका इमेजिनेशन बहुत ज़्यादा फर्टाइल होगा, इतनी सारी फिल्में देखते हो।
I am a film yes yes जी जी जी। इसलिए चौथी फेल इस इमेजिनेशन के साथ कैसे पूरी गोवा की पुलिस को मात देता है।
और तबू, आपको क्या बहुत ज़्यादा हार्डन बनना था इसमें?
हाँ, बनना तो था। और काफ़ी अरसे से मैंने ऐसा कोई कैरेक्टर किया नहीं था जिसमें मुझे इतना हार्ड और cold, actually she is cold और हार्टलेस है एक लेवल पे जब उसके मतलब बेटे की बात आती है, तो थोड़ी सी मुश्किल हुई मुझे। एक्चुअली मैं जब ओरिजिनल देख रही थी तभी भी मुझे तकलीफ हो रही थी कि एक औरत होके कैसे, how can she be so hard, no, और इनको मार खिलवा रही थी, तो I was feeling very bad about it, but करना ही था because that is what the character is, उसको ऐसा बनना ही है। और वो एक्चुअली उसका हाँ चॉइस भी नहीं है, उसकी पर्सनालिटी, उसका कैरेक्टर वो ऐसी ही है, you know.
चॉइस भी नहीं है उसके पास।
Ajay Devgan हमेशा की तरह बहुत कम बोल रहे हैं, सिर्फ निगाहों से हमें देख रहे हैं, और तब्बू जिसको हर बात में हंसी आती है, अपनी हंसी रोक रही है। जब आप ऑफ स्क्रीन ज़िंदगी में इतने अच्छे दोस्त हो, क्योंकि even the three films that you all have done together were all kind of turning points. जैसे कि तक्षक में आपके लिए ऑफ बीट सिनेमा पहली बार थी शायद, मगर तब्बू ने किया हुआ था, और अगर विजयपथ में आप उनको नहीं लाते,
जी। एक्चुअली तब्बू के लिए भी पहली बार था कि you are done.
या माचिस की थी, माचिस की थी,
मगर उन्होंने अपने साथ की है माची।
माचिस से तक्षक से पहले थी,
हाँ, 1-2 साल
जी जी जी।
ओके।
या।
और विजयपथ में तो अगर आप इनको नहीं लाते तो शायद अब तक तब्बू ब्रेक के लिए इंतज़ार कर रही होती। <laughs> तो इतनी अच्छी दोस्ती के बावजूद ऐसे एनिमिटी स्क्रीन पे दिखाना आसान है क्या?
बहुत ज़्यादा आसान है हाँ, क्योंकि कोई इनहिबिशन नहीं होता।
सही है।
Yeah.
वरना क्या होता है, दो एक्टर जब काम कर रहे होते हैं तो सामने वाले को लगता है कि यार ये कुछ ज़्यादा ही स्टर्न बन रहा है या ये कर रहा है या वो कर रहा है। और जब आपकी दोस्ती और एक ट्यूनिंग हो तो then you are free to discuss and talk and do what you want.
Yeah.
तो उससे बहुत फ़र्क पड़ जाता है।
Yeah. Correct.
इसलिए मैं कहता हूँ it's not about, लोग केमिस्ट्री की बात करते हैं, it's about characters.
Yeah.
And if the actors are comfortable with themselves, not with the others also, I think वो और ज़्यादा आसान हो जाता है सामने वाले के लिए।
With themselves. But वो इस अजय में, I mean, I am not saying because he is here, but he does not feel threatened by others actors, मतलब हाँ,
नहीं, I always believe कि उसका सीन है, उसको करने दो, आप खड़े रहो यहाँ पे। अगर आप हर सीन आपका नहीं हो सकता है, एंड अगर एक्शन का रिएक्शन अच्छा नहीं होगा तो फ़ायदा क्या? अगर मैं अपने परफॉर्मेंस पे ध्यान दूंगा और कोशिश करूंगा कि तब्बू का परफॉर्मेंस कम हो जाए, तो मेरा परफॉर्मेंस भी साथ में कम हो रहा है, क्योंकि जो मैं कर रहा हूँ उसका रिएक्शन ही नहीं मिल रहा है सामने, if you are in conflict.
सही बात,
तो ये जो लोगों के दिमाग में है ना कि एक्टर्स अपने एक फिल्म में कम्पीट करते हैं एक दूसरे के साथ, अलग फिल्मों में करते होंगे, बट एक फिल्म में I don't think they compete. All the sensible actors, they don't compete, they complement each other.
बहुत बड़ी बात कही।
या सही बात है, that's true.
और तब्बू ने भी बहुत आपको एक कॉम्प्लीमेंट दिया कि you don't feel threatened and you are not an insecure actor. मुझे याद है मैंने राजकुमार संतोषी का जब इंटरव्यू किया था खाकी के दौरान, तो राज जी ने कहा था कि अजय देवगन इतना कॉन्फिडेंट और काम एक्टर है, दूसरे एक्टर्स फ़ोन करके पूछेंगे, आके अपने शॉट्स देखेंगे, अजय देवगन टाइम देता है, सीन करता है और मुड़ के नहीं देखता जब तक मैं उसे नहीं बुलाता हूँ।
या <laughs> अरे
मैं मॉनिटर भी नहीं देखता शॉट के बाद।
जी, आप तब्बू के बारे में अभी कुछ अच्छा बताइए।
ब्रो, अरे नहीं नहीं मत नहीं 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 नहीं
<laughs> क्यों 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 क्यों
नहीं तब्बू,
नहीं, बाद में एक दूसरे को बाद में बहुत ऐसा अजीब
नहीं नहीं, क्यों शर्मा क्यों रहे हो?
नो, बट तब्बू का भी सेम ही है।
लगता है
तब्बू, I don't think, देखिए जब आप, I am not because आपने ये बात कही, but because when you confident about yourself और आपको पता है कि आप क्या कर रहे हैं, तो ये इनसिक्योरिटी एक चली जाती है।
ji
तो that is the same thing in her also. And the range of emotions, I think वो हर जनरेशन को देखने को नहीं मिलता। You know, sometimes you are very protected. Not that we were not protected in our family, but I think we have seen a lot happening around us.
Ji,
life.
तो लाइफ में काफ़ी चीज़ें आप देख के सीखते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप गुजर के सीखते हैं। तो देखने के लिए भी तो आप एक दरवाज़ा खुला होना चाहिए। तो I think that's what she also had and that's why she is grown to be an actress. What मैं यही कह रहा था कि इस फिल्म में जो कॉन्फ्लिक्ट है, I don't think any other person could do it except for Tabu.
क्या बात है तब्बू जी।
Thank you.
Tabu की जब भी नई फिल्म रिलीज़ होने को होती है वो हमेशा कहती है कि नहीं बस ठीक ठाक है, और हमेशा कहती है कि नहीं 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 ऐसे ही बस हो गया, मुझे कुछ नहीं मालूम। मगर क्या इतने मंझे हुए एक्टर्स को भी कुछ सीन्स ऐसे होते हैं जहाँ पे डर लगता है या मुश्किल लगता है? जब ऐसा किरदार होता है जो आउट ऑफ the box है दोनों के लिए, और उसमें बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्सिटीज़ है, लेयर्स है, रंग है, रस है अलग प्रकार का, आप घर जाकर, क्योंकि आपकी बीवी एक्टर,
नहीं, घर लेके नहीं जाते हम अपना काम,
<laughs>
बीवी एक्टर है, उनके साथ बिल्कुल डिस्कस नहीं कर सकते।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं तो शॉर्ट कट होने के बाद हम लोग आपस में डिस्कस नहीं करते।
ये भूल जाता है, हाँ।
<laughs> अच्छा, मेरा दूसरा प्रॉब्लम क्या है, मेरा डायलॉग हो गया, उसके बाद अगर सामने वाले को मुझे क्यू भी देना है तो मैं अपने दिमाग में भूल चुका हूँ, तो मुझे क्यू देना भी मुश्किल हो जाता है।
Because I cut off कि यार ये तो हो गया, डिलीट।
क्योंकि आप I think
मेरी चीज़ों में, मेरे दिमाग में 10 चीज़ें चलती रहती हैं, बट मैं चाहता हूँ कि जो चीज़ हो गई डिलीट कर दो, उसमें कोई इनसिक्योरिटी नहीं।
हो गई है, आपने कर दिया ना, जब आप कर चुके हो उसको, आप जी चुके हो, तो एक तरह से आप उसके साथ अलग हो जाते हो, उससे अलग हो जाते हैं, फिर then you
हाँ,
मगर आपका प्रोसेस क्या है तब्बू?
क्या मालूम है प्रोसेस
नहीं, कुछ सोच के बताओ।
I think Tabu का भी प्रोसेस सेम ही है। I think we whatever we do in the shot, we feel in the shot. हम लोग प्लान करके नहीं करते। We are not method actors.
या जो हो गया हो गया,
तो मुझे भी नहीं पता कि मैं शॉट में क्या करने वाला हूँ। आप मुझे रिहर्सल करने के लिए बोलेंगे तो मैं ठीक से रिहर्सल भी नहीं कर पाऊंगा, तो डायरेक्टर को शायद लगेगा कि इसको तो डायलॉग ही याद नहीं आ रही, कैसे बोलेगा।
मुझसे भी नहीं होता। हाँ।
बट वो सिर्फ टेक में आता है, क्योंकि टेक में आप क्या कर रहे हो, that then you are feeling the character, then you are once that start sound goes, you are the character, you are not Ajay Devgn और she is not Tabu.
<laughs>
तो I think हम दोनों का काम करने का तरीका, और कट होते ही हम लोग हंस पड़ते हैं या कुछ, मतलब रोते रोते हंस पड़ते हैं।
Now, I want to get a little deeper and I want you to recall some very difficult scene or some very difficult moment during the making.
मेरे लिए वो मेरे लिए वो
नो,
नहीं, बोलो बोलो।
फिजिकल टॉर्चर का सीन बहुत मुश्किल था। फिल्म में भी वो सडनली आता है नो?
जी,
और वो रूथलेसली और हार्टलेसली मार रहे हैं, बच्ची को भी मार रहे हैं, उसकी बीवी को भी मार रहे हैं, तो वो I think देखने के लिए भी और करने के लिए भी मुश्किल था।
मुश्किल था।
मुश्किल मतलब वो इमोशन काफ़ी अनकंफर्टेबल था।
मगर इस फिल्म के लिए आपने ट्रेनिंग भी ली थी ना?
नहीं, मुझे एक्चुअली एक्शन करना नहीं था इसमें। क्या है, अब आईजी का पोस्ट मिल गया है ना, तो हमको सिर्फ ऑर्डर देना पड़ता है,
ये पिटवा रही हैं।
जी,
तो ऑर्डर पे हो जाता है सब काम।
मगर आप वैसे भी आप तो फिट ही हो, मगर इसके लिए कुछ ज़्यादा आपने मेहनत की थी?
नहीं, मतलब मैं कॉन्शियस थी कि मुझे यूनिफॉर्म पहनना है, तो ज़रा खाने पीने पे आराम से गो इजी।
हाँ, ध्यान रखो। <laughs> आपका कोई सीन ऐसा था जो आपके लिए बहुत आसान था या मुश्किल था?
<laughs>
सीन नहीं कहूँगा, बट जो चीज़ मुझे इसमें मुश्किल लगी कि ये आदमी इतना कुछ he is going through emotionally also, अंदर गुस्सा भी है, बट because अपने प्लान की वजह से and to save his family वो दिखाता नहीं है। तो I had to feel it also कि audience को लगे कि ये अंदर से he is going through that और ये नज़र नहीं भी आ रहा। सो I don't know वो कितना अच्छी तरह से कन्वे हुआ है, बट कोशिश यही थी कि अगर आप इमोशनल हो तो don't show your emotion. और वो कैरेक्टर का थॉट प्रोसेस ही है कि अगर लोगों को पता चल जाएगा कि आप डरे हुए हो किसी चीज़ से तो लोग और डाउट करेंगे। तो he has to be smiling and normal and happy, but अंदर बहुत पेन है। तो वो I don't know कितना मैं कर पाया हूँ, बट कोशिश यही की।
एक डायरेक्टर का अपने एक्टर के साथ एक खास रिश्ता होता है। तब्बू के अपने डायरेक्टर के साथ अलग अलग रिश्ते हैं, कुछ मुझे मालूम है। प्रियदर्शन से वो बहुत ज़्यादा डरती है और जब कभी वो प्रियन सर का शॉट देती है तब उसको डर है कि प्रियन सर को कहीं नापसंद ना आ जाए। उसी तरह से एक और डायरेक्टर है बहुत ही खास, जो लिरिसिस्ट भी है, जो तबू को सर पे बिठाते हैं और बच्चे की तरह प्यार करते हैं। एक एक्टर का अपने डायरेक्टर के साथ रिश्ता बहुत अहम होता है। जब तक आप अपने डायरेक्टर के रिश्ते में सिक्योर नहीं हो तो आपको अपने परफॉर्मेंस के बारे में रीअश्योरेंस नहीं मिलती है।
करेक्ट।
आपका रिश्ता इस फिल्म में डायरेक्टर के साथ कैसे रहा?
बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल, because I think पहले शॉट में ही एक एक्टर को समझ में आ जाता है कि डायरेक्टर कितना उसको क्या चाहिए और सही है कि नहीं।
कितना पानी है?
तो I think Nishi का वो पहले ही समझ में आ गया था। तो फर्स्ट शॉट में जब हुआ एकदम करेक्ट है, इससे ज़्यादा नहीं चाहिए। देखिए बहुत बहुत कम लोग होते हैं जो बोलते हैं इससे ज़्यादा नहीं चाहिए, सब बोलते हैं थोड़ा और।
हम्म
मेरे साथ पहले बहुत बार हो चुका है कि एक किसी नए डायरेक्टर के साथ मैंने काम किया और एक स्केड्यूल किया 4-5 दिन का, तो वो हर शॉट में आके सर थोड़ा और, मैं बोला, मैं कहता था कि आप स्क्रीन पे देखिएगा because screen amplifies everything. तो नेक्स्ट शेड्यूल में आके बोलते थे नहीं सर you right, वो उतना ही कीजिएगा।
हम्म
तो जब वो अपने रशेस देख के आते थे तो निशी वाज वेरी क्लियर, मतलब कि वो एक इनसिक्योरिटी नहीं थी कि मेरा एक्टर परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है।
वो
हम्म,
ही स्टैंडिंग there real, चुप बैठा है, खड़ा है, देख रहा है, कोई रिएक्शन नहीं है तो भी ठीक है
एक्सपीरियंस।
सही है। तबू, क्योंकि आपको मैंने आपके सभी डायरेक्टर्स के साथ एक बहुत ही खास रिश्ता रहा है, प्रियन के साथ भी वो डांटते भी है, गुलजार साहब आपको बहुत ज़्यादा नहीं, मगर वो बहुत लाड करते हैं आपको, और छोटी छोटी बात आप जब सीन्स में कर देते हो तो वो कितने खुश हो जाते हैं और आपको टॉफ़ी देते हैं।
जो डांटते ही नहीं है। <laughs> बहुत ज्यादा टॉफी देते। <laughs>
तो इसलिए मुझे समझना ज़रूरी है कि इनके साथ आपने कोई ऐसा खास राह बनाई डायरेक्टर के साथ?
ये एक्चुअली निशी की सारी पर्सनालिटी इतनी इजी है ना, बहुत सिंपल है।
और सिंपल है,
तो ऐसे लोगों के साथ काम करना और इंटरैक्ट करना और एसोसिएट करने में बहुत कंफर्ट आपको खुद को महसूस होता है, क्योंकि you want, हाँ, बहुत सॉर्टेड है और बहुत उसका बैगेज नहीं है यार।
ना ईगो है ना कुछ है।
मतलब आपको ऐसा नहीं लगता कि अरे यार उसको ऐसे बोलूँ नहीं बोलूँ, I can do काम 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 कौन है, and he will still be cool, relax, smiling.
और दूसरा and he is very fast. तो हमको 10 बजे से लेके 4 बजे तक 5 बजे तक में हमारा काम खत्म हो जाता था सारे दिन का।
खत्म। वो 6 बजे के आगे शूट नहीं करता है, जल्दी कर, he knows
कई बार प्रोड्यूसर परेशान घूमता था कि यार 2
<laughs> कुछ
काम हो रहा है कि नहीं।
घंटा
काम हो रहा है कि नहीं?
और हर शेड्यूल हमारा पहले पैकअप हुआ।
पहले पैकअप हो गया, बट हाँ, बट भाई एक्स्ट्रा काम करके भी बंद खत्म कर देते।
और एक्सपीरियंस भी है ना, सो he knows कैसे करना है, क्या करना है, कितने टाइम में कितना हो सकता है, कितना हो जाएगा।
planned भी है।
So it's very nice about him.
मैं आखिर में ये कहना चाहूँगी कि Tabu my darling, it's always nice to see you and I absolutely love you.
I know, I love you too.
And Ajay, it is always nice to see you. I really think that you are a thinking woman's hero. मैंने आपको मैसेज भी किया है जब आपकी मैंने फिल्म देखी है।
जी,
और पहले जब मैं आपसे मिलती थी ना, आप कब मुस्कुराते थे और तब अच्छा नहीं, ज़्यादा नहीं, अब सही मुस्कुराते हो, क्योंकि जब आप मुस्कुराते हो तब आप बहुत अच्छे लगते हो।
आप ज़्यादा मुस्कुराते हैं। Thank you so much.
शुक्रिया for a very nice interview.
Thank you.
Thank you.
92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं BIG Talkies, मशहूर फिल्म क्रिटिक और ऑथर भावना सोमाया के साथ।